नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इस बार पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में तेरह हजार लोग बने विशेष मेहमान। अंतरिक्ष विज्ञानियों से लेकर सरपंचों तक और उद्यमियों से लेकर फेरी वालों तक लगभग तेरह हजार लोग शुक्रवार को कर्तव्य पथ पर पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के विशेष मेहमान बने। इनमें 1500 किसान भी शामिल थे। आपको बता दें कि इन विशेष आमंत्रितों को वास्तविक वीआईपी कहा गया। गणतंत्र दिवस परेड के विशेष मेहमानों में विभिन्न क्षेत्रों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले और ऐसे लोग शामिल थे जिन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना, पीएम उज्ज्वला योजना, पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, पीएम कृषि सिंचाई योजना, पीएम फसल बीमा योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना एवं राष्ट्रीय गोकुल मिशन जैसी विभिन्न सरकारी योजनाओं का सर्वश्रेष्ठ इस्तेमाल किया। विशेष आमंत्रितों में वाइब्रेंट विलेजों के सरपंच, स्वच्छ भारत अभियान की महिला कार्यकर्ता, इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर व सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के लोग, इसरो की महिला विज्ञानी, योग शिक्षक और अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजनों व पैरालंपिक के पदक विजेता भी शामिल थे। कृषि एवं कृषक कल्याण विभाग ने 1500 ऐसे किसानों को आमंत्रित किया था जो केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं के लाभार्थी रहे हैं। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर सीएम ने गिनाई सरकार की उपलब्धियां। राज्यपाल बोले, भ्रष्टाचार को नहीं किया जाएगा बर्दाश्त। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर रांची के मोराबादी मैदान में होने वाले कार्यक्रम में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे। यहां सशस्त्र बल संयुक्त परेड के निरीक्षण के बाद राज्यपाल ने झंडोत्तोलन किया। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर अपने अभिभाषण में कहा कि उनकी सरकार ने हमेशा से सुशासन एवं न्याय के साथ विकास पर जोर दिया है। सरकार विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति के सर्वांगीण विकास का लगातार प्रयास कर रही है। भ्रष्टाचार को सरकार की इन योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने में बाधक नहीं बनने देना चाहिए। किसी भी रूप में और किसी भी स्तर पर भ्रष्टाचार को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। राज्यपाल ने आगे कहा कि राज्य पुलिस एवं अर्धसैनिक बलों ने नक्सलवाद को नियंत्रित करने में शानदार उपलब्धि भी हासिल की है। विधि व्यवस्था को बनाए रखने एवं अपराध नियंत्रण के लिए सबका तत्पर रहना आवश्यक है। राज्यपाल ने यह भी कहा कि महिला सशक्तिकरण सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। मनरेगा योजना के अंतर्गत महिला मेट एवं बागवानी सखी के रूप में कार्य कर रही है। इससे मनरेगा में मानव श्रम में महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़कर 48% हो गई है।
आपकी योजना, आपकी सरकार, आपके द्वार कार्यक्रम के माध्यम से सरकारी मशीनरी द्वारा पंचायतों तक जाकर योजनाओं को लाभुकों तक पहुंचाया जा रहा है। वह आगे कहते हैं कि राज्य के सभी परिवारों को अपने आवास के सपने को साकार करने हेतु हमारी सरकार आगामी तीन वर्षों में कुल आठ लाख परिवारों को राज्य संपोषित बबुआ आवास योजना एवं पीएम आवास योजना से लाभान्वित करने जा रही है। इस वित्तीय वर्ष में दो लाख योग्य परिवारों को इस योजना से लाभान्वित किया जाएगा। झारखंड की दो बेटियाँ पद्मश्री से सम्मानित, एक ने खेल के नाम कर दी जिंदगी तो दूसरे में पर्यावरण को लेकर है जुनून। गुरुवार की शाम कोल्हान के लिए तब दोहरी खुशी लेकर आई जब केंद्र सरकार ने जमशेदपुर के बिरसा नगर की रहने वाली अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाजी कोच पूर्णिमा महतो व सरायकेला खरसावां की आदिवासी पर्यावरणविद चामी मुर्मू को पद्मश्री पुरस्कार देने की घोषणा की। यह पुरस्कार पूर्णिमा को खेल के क्षेत्र में तथा चामी को पर्यावरण संरक्षण व महिला सशक्तिकरण की दिशा में कार्य करने के लिए देने की घोषणा हुई है। ईडी के तेवर सख्त, अब क्या करेंगे CM Hemant Soren? ईडी ने झारखंड के मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर 29 से 31 जनवरी तक पूछताछ के लिए समय देने को कहा है। ईडी ने लिखा है कि अगर मुख्यमंत्री ने समय नहीं बताया तो ईडी अपने से समय तय कर पहुँच जाएगी। गौरतलब है कि ईडी ने 22 जनवरी को नौवां समन भेजकर 27 से 31 जनवरी के बीच ईडी की जाँच टीम के सामने पेश होने के लिए कहा था। इससे पहले आठवें समन पर 20 जनवरी को ईडी के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री आवास पर जाकर उनसे पूछताछ भी की थी। इस दौरान टीम ने उनसे लगभग सात घंटे पूछताछ की थी। ईडी के भेजे पिछले सात समन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन यह कहते हुए गैरहाजिर रहे थे कि यह समन असंवैधानिक है और उनकी सरकार को परेशान करने के लिए ऐसा किया जा रहा है। झारखंड में 175 कटे होंठ व तालू के मरीजों का होगा फ्री में ऑपरेशन, देवकमल हॉस्पिटल में होगा इलाज। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और मिशन स्माइल के साथ मिलकर देवकमल अस्पताल 175 कटे होंठ व तालू के मरीजों का ऑपरेशन करने जा रहा है। इसे लेकर गुरुवार को एक कार्यक्रम में मिशन स्माइल व इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा एक समझौता ज्ञापन साझा किया गया है, जिसमें ये लोग अगले ढाई महीने में 175 कटे होंठ व तालू के मरीजों का निःशुल्क में इलाज कराएँगे। बूढ़े माँ बाप की सेवा करना बेटे का कर्तव्य, झारखंड हाईकोर्ट ने दिया आदेश। झारखंड हाईकोर्ट ने जस्टिस सुभाष चंद की अदालत ने एक मामले में सुनवाई करते हुए छोटे बेटे को अपने पिता को भरण पोषण के लिए तीन हजार रुपये का गुजारा भत्ता देने का निर्देश दिया है। अदालत ने अपने आदेश में कहा कि अपने वृद्ध पिता का भरण पोषण करना पुत्र का पवित्र कर्तव्य है। कोर्ट ने हिंदू धर्म में बताए गए माता पिता के प्रति दायित्व का हवाला देते हुए कहा कि पिता तुम्हारा ईश्वर है और माँ तुम्हारा स्वरूप है, वे बीज हैं और आप पौधा हैं, आपको अपने माता-पिता की अच्छाई और बुराई दोनों विरासत में मिलती है। एक व्यक्ति पर जन्म लेने के कारण कुछ ऋण होते हैं और उसमें पिता और माता का ऋण भी शामिल होता है, जिसे हमें चुकाना होता है। Jharkhand में कड़ाके की ठंड के बीच फिलहाल कोहरे से राहत नहीं, आंशिक बादल छाए रहने के आसार। Jharkhand में कड़ाके की ठंड के बीच फिलहाल सुबह में कोहरे से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के मुताबिक एक फरवरी तक सुबह में कोहरा रहने की संभावना जताई गई है। तीस व इकतीस जनवरी की सुबह में कोहरा और बाद में आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इसके बाद अगले तीन दिन इसमें धीरे-धीरे दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। Jharkhand में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की तैयारी शुरू। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की तैयारियों का जायजा लेने के लिए शुक्रवार को प्रदेश कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर Jharkhand पहुंचे। प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने कहा कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा पश्चिम बंगाल से सीधा Jharkhand में प्रवेश करेगी। Jharkhand में उनका जोरदार तरीके से स्वागत किया जाएगा। राहुल गांधी आठ दिन तक Jharkhand में रहेंगे। तेनुघाट जेल में बंद कैदी कुलदीप सोरेन की इलाज के दौरान मौत, मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में हुआ पोस्टमार्टम। तेनुघाट जेल में बंद विचाराधीन कैदी कुलदीप सोरेन की तेनुघाट हॉस्पिटल में इलाज के दौरान शुक्रवार को मौत हो गई। मृत कैदी कुलदीप सोरेन महुआटांड़ का रहने वाला था। हत्या के मामले में वह तेनुघाट जेल में बंद था। जेल में पदस्थापित सिपाही के अनुसार कैदी गिरने के कारण घायल हो गया था। जख्मी हालत में जेल से तेनुघाट अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कैदी की गंभीर स्थिति को देखते हुए चिकित्सकों ने बोकारो सदर अस्पताल रेफर कर दिया था। सदर अस्पताल पहुंचने के पहले ही उसने दम तोड़ दिया। सदर अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर अरविंद कुमार ने बताया कि सुबह जब कैदी को लेकर वाहन पहुंचा तो उसकी मौत हो चुकी थी। इधर बोकारो डीसी कुलदीप चौधरी ने मृत कैदी के पोस्टमार्टम को लेकर मेडिकल बोर्ड गठित की और मजिस्ट्रेट दिवाकर दुबे की मौजूदगी में पोस्टमार्टम किया गया। टाटा स्टील ने पहली बार ट्रांसजेंडरों के लिए निकाली बहाली, देश के किसी भी कोने से कर सकेंगे आवेदन। टाटा स्टील ने पहली बार विशेष रूप से केवल ट्रांसजेंडरों के लिए बहाली निकाली है। देश के किसी भी कोने से इच्छुक आवेदनकर्ता 15 फरवरी तक कंपनी की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करते हुए अपने जरूरी दस्तावेज अपलोड कर सकते हैं। टाटा स्टील द्वारा जारी तय नियम के अनुसार आवेदकों की उम्र सीमा 1 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी से 1 जनवरी 2006 के बीच होनी चाहिए। योग्य उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा व मेडिकल टेस्ट के साथ होगा। साथ ही उन्हें चयन प्रक्रिया के दौरान उन्हें अनिवार्य रूप से ट्रांसजेंडर सर्टिफिकेट भी प्रस्तुत करना होगा।
पीएम मोदी 4 फरवरी को सिंदरी में करेंगे हर्ल का उद्घाटन। प्रधानमंत्री 4 फरवरी की सुबह करीब साढ़े दस बजे सिंदरी में हर्ल कारखाना का उद्घाटन करेंगे। सिंदरी में प्रधानमंत्री का कोई संबोधन नहीं होगा। उद्घाटन कर वह वहां से हेलीकॉप्टर से सीधे सुबह 11 बजे बरवा अड्डा हवाई अड्डा पहुंचेंगे और जनसभा को संबोधित करेंगे। इस जनसभा में धनबाद, गिरिडीह एवं कोडरमा लोकसभा क्षेत्र के भाजपा कार्यकर्ता व समर्थक भाग लेंगे। यह घोषणा भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी एवं संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह ने की है।